हमें यहाँ पे दो सेक्शन के मार्क्स और फ्रीक्वेंसी का टेबल गिवन है। मुझे यहाँ पे दो फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बनाने हैं दोनों के। मैं नोटिस करूँ दोनों के मार्क्स सेम है, बस फ्रीक्वेंसी अलग अलग है। तो यहाँ पे हम एक ही ग्राफ में दोनों प्लॉट करते हैं। अब फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बनाने के लिए मुझे क्लास मार्क पता होना चाहिए। क्लास मार्क होता है मेरा upper limit plus lower limit by two. अगर ज़ीरो से टेन की बात करें तो इसका क्लास मार्क होगा zero plus ten by two यानी फाइव। ऐसे ही ट्वेंटी और टेन का बात करें तो इसका होगा ten plus twenty by two, fifteen. Similarly बाकी का हो जाएगा। मैं नोटिस करूँ जो क्लास मार्क्स में इंटरवल होता है, यानी जो डिफरेंस होता है टेन माइनस ज़ीरो टेन का, वही मेरा क्लास मार्क का डिफरेंस होता है। तो फाइव से टेन ऐड कर दो फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन से टेन ऐड कर दो ट्वेंटी फाइव एंड सो ऑन, ये मेरा ऐसे बढ़ता जाएगा। अब यहाँ पे हमें क्लास मार्क्स को एक्स एक्सिस में और फ्रीक्वेंसी को वाई एक्सिस में प्लॉट करना है। फ्रीक्वेंसी पॉलीगन के लिए मैं यहाँ पे पॉइंट्स कैलकुलेट करता हूँ जहाँ पे फ्रीक्वेंसी होगी मेरी ज़ीरो। इसके लिए पहले मैं डिफरेंस कैलकुलेट करता हूँ। यहाँ पे दोनों पॉलीगन के लिए, सेक्शन ए और सेक्शन बी के लिए, मेरे फ्रीक्वेंसी ज़ीरो का पॉइंट सेम होगा क्योंकि क्लास मार्क सेम है। हाँ, सबसे पहले हम डिफरेंस कैलकुलेट करते हैं। मेरा क्लास मार्क ये फाइव है और ये फिफ्टीन, तो इनका डिफरेंस होगा फिफ्टीन माइनस फाइव यानी टेन। तो पहला पॉइंट होगा मेरा, जो पहला क्लास मार्क है उसमें से मैं डिफरेंस माइनस कर देता हूँ, तो ये होगा फाइव माइनस टेन यानी माइनस फाइव। और जो लास्ट पॉइंट होगा मेरा, जो आखिरी लास्ट क्लास मार्क है, इसमें से मैं डिफरेंस ऐड कर देता हूँ, तो ये होगा फोर्टी फाइव प्लस टेन यानी फिफ्टी फाइव। तो मेरा फर्स्ट पॉइंट आ गया माइनस फाइव, लास्ट पॉइंट आ गया फिफ्टी फाइव। तो हमें यहाँ पे माइनस फाइव कॉमा ज़ीरो और फिफ्टी फाइव कॉमा ज़ीरो प्लॉट करने हैं। यहाँ पे ज़ीरो और ज़ीरो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इन पॉइंट्स पे फ्रीक्वेंसी मेरी ज़ीरो है। अब हम प्लॉट करते हैं। हम एक्स और वाई एक्सिस बनाते हैं। वाई एक्सिस में हमेशा मेरा नंबर होता है, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी मेरी वाई एक्सिस में होगी और फ्रीक्वेंसी है मेरी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे वाई एक्सिस में। एक्स एक्सिस में मेरी क्लास मार्क्स होती हैं, तो यहाँ पे मार्क्स होंगे मेरे एक्स एक्सिस में। अब जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है यानी जो फ्रीक्वेंसी है, ये मिनिमम है वन और मैक्सिमम है नाइनटीन इन दोनों में, दोनों फ्रीक्वेंसीज में। तो इसे मैं बनाता हूँ टू से लेकर ट्वेंटी तक। जो मेरे क्लास मार्क्स हैं वो मिनिमम है फाइव और मैक्सिमम है फोर्टी फाइव। लेकिन हम एक चीज़ भूल गए हैं यहाँ पे, मुझे यहाँ पे वो भी इंक्लूड करना पड़ेगा पॉइंट्स जहाँ पे फ्रीक्वेंसी ज़ीरो है, यानी माइनस फाइव और फिफ्टी फाइव को इंक्लूड करना पड़ेगा। तो मेरे क्लास मार्क्स हैं माइनस फाइव से लेके फिफ्टी फाइव तक, तो इसे मैं बनाता हूँ माइनस टेन से लेके सिक्सटी तक एक्स एक्सिस। अब यहाँ पे हम प्लॉट करते हैं। पहले सेक्शन ए की बात करते हैं।
क्लास मार्क्स फाइव के लिए फ्रीक्वेंसी है थ्री तो x इक्वल टू फाइव के लिए y की वैल्यू थ्री है तो एक पॉइंट ये हो गया। फिफ्टीन के लिए नाइन है तो फिफ्टीन के लिए मेरा यहाँ पे नाइन हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव के लिए सेवनटीन है तो ट्वेंटी फाइव के लिए मेरा सेवनटीन आ जाएगा कुछ ऐसे। थर्टी फाइव के लिए ट्वेल्व है तो थर्टी फाइव के लिए यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा। और फोर्टी फाइव के लिए नाइन है तो फोर्टी फाइव के लिए नाइन आ जाएगा कुछ ऐसे। अब यहाँ पे सेक्शन ए की फ्रीक्वेंसी खत्म होगी। मुझे वो पॉइंट्स इंक्लूड करने पड़ेंगे जहाँ पे फ्रीक्वेंसी मेरी ज़ीरो है। फ्रीक्वेंसी ज़ीरो है मेरी माइनस फाइव कॉमा ज़ीरो पे और यहाँ फिफ्टी फाइव कॉमा ज़ीरो पे। अब मैं यहाँ पे सारे पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेता हूँ कुछ ऐसे। तो मेरा यहाँ पे सेक्शन ए का फ्रीक्वेंसी पॉलीगन कुछ ऐसा होगा। अब हम सेक्शन बी की बात करते हैं। सेक्शन बी का मार्क्स फाइव के लिए फ्रीक्वेंसी है फाइव तो वो फाइव कॉमा फाइव प्लॉट होगा कुछ ऐसे। यहाँ पे हम ग्रीन पॉइंट दिखाते हैं सेक्शन बी के लिए। ऐसे ही फिफ्टीन के लिए नाइनटीन है तो फिफ्टीन के लिए नाइनटीन आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव के लिए फिफ्टीन है और ट्वेंटी फाइव के लिए फिफ्टीन आ जाएगा कुछ ऐसे। थर्टी फाइव के लिए टेन है, थर्टी फाइव के लिए टेन और फोर्टी फाइव के लिए वन है तो फोर्टी फाइव के लिए वन आ गया। अब यहाँ पे हम पॉइंट ज्वाइन कर लें तो मेरा यहाँ सेक्शन बी का पॉलीगन बन गया। तो सेक्शन ए का पॉलीगन है ब्लैक वाला और सेक्शन बी का पॉलीगन है ग्रीन वाला। अब यहाँ पे हमसे पूछ रहा है, आपको ग्राफ देख के क्या समझ आता है? मैं नोटिस करूँ ग्राफ जितना राइट में होगा, उतने ज़्यादा मार्क्स होंगे बच्चे के। अब यहाँ पे सेक्शन ए मेरा राइट में है सेक्शन बी के तो सेक्शन ए के बच्चों के ज़्यादा मार्क्स है as compare to section B.